आज हम बहुत ही गजब के टेस्ट वाली मिक्स वेज बनाकर तैयार करेंगे। एक बार आप इस सब्जी को बनाकर देखिएगा, बहुत ही गजब का टेस्ट आता है, बनाने में भी बहुत आसान है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम सब्जियों को फ्राई करेंगे। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई में तीन चम्मच तेल ले लिया है। जैसे जैसे मैं सब्जी इसमें ऐड करती जाऊंगी आपको बताती जाऊंगी। मैंने यहाँ पर आधा कप बीन्स लिया है, आधा कप गोभी ली है, आधा कप गाजर लिया है और साथ ही एक बड़े साइज का आलू लिया है। सब्जियों को हम मीडियम हाई फ्लेम पर लगभग दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे। इस तरह फ्राई करके यदि आप सब्जी बनाएंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। डीप फ्राई करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, सब्जियों को भूनते हुए दो तीन मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें आधा कप मटर डालेंगे। मैंने यहाँ ताज़ा मटर का इस्तेमाल किया है, आप कोई भी मटर ले सकते हो। इसी के साथ आधा कप उबले हुए स्वीट कॉर्न लिए हैं। सब्जियां आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी ले सकते हो, जो भी आपके घर में अवेलेबल हो। ज़रूरी नहीं है ये सारी सब्जियां आप इसमें डालें। अब हम फिर से इसे लगभग तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे, जिससे सब्जियां काफ़ी सॉफ्ट हो जाएंगी। ये देखिए, सब्जी को हमने स्वीट कॉर्न और मटर डालने के बाद तीन मिनट के लिए और फ्राई कर लिया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इन सब्जियों को एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम सेम कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और डालेंगे और तेल के गर्म हो जाने पर सबसे पहले मैं इसमें एक चम्मच जीरा डाल रही हूँ। जीरे को पहले अच्छे से चटक जाने दीजिए। उसके बाद हम इसमें दो प्याज को बिल्कुल बारीक काट कर लेंगे और प्याज को मीडियम हाई फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए अच्छा सा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लीजिए। प्याज का कलर चेंज हो गया है और ये पूरी तरह से सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। आप चाहें तो अदरक और लहसुन को क्रश करके भी इसमें डाल सकते हो। अदरक लहसुन डालने के बाद मैंने इसे एक से दो मिनट और भुना ताकि इनका कच्चापन भी निकल जाएगा। अब हमने यहाँ पर तीन टमाटर को पीस कर लिया है। आप चाहें तो टमाटर को कद्दूकस करके भी ले सकते हो या बिल्कुल बारीक कट करके भी ले सकते हो। मैंने यहाँ देसी टमाटर का इस्तेमाल नहीं किया है, लंबे वाले टमाटरों का इस्तेमाल किया है जो बहुत ही कम खट्टे होते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं और साथ ही इसमें मसाले डाल देते हैं ताकि टमाटर के साथ मसाले भी अच्छे से भून जाएंगे। हमने यहाँ पर आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है। इससे सब्जी का कलर बहुत अच्छा आएगा। आधा चम्मच रेगुलर वाली लाल मिर्च ली है। इसी के साथ आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और अब हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि टमाटर का पानी पूरी तरह से नहीं सूख जाता है और मसालों के किनारों से तेल अलग नहीं होने लगता है। तो मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम हाई पर कर दिया है ताकि हमारा काम दो से तीन मिनट में हो जाएगा। मसाले को जब हम कंटिन्यू चलाते हुए मीडियम हाई फ्लेम पर भूनते हैं तो वो बहुत ही जल्दी से भून जाता है। ये देखिए मसाला अच्छे से भून गया है। जब मसाला भून जाता है तो वो कढ़ाई के तले को छोड़ने लगता है। ये देखिए, ये बिल्कुल परफेक्ट मसाला हमारा भून चुका है। तो अब हम गैस की फ्लेम को एक बार के लिए बंद कर देंगे क्योंकि अब हम इसमें दही डालेंगे। गैस की फ्लेम को बंद किए हुए एक मिनट हो गए हैं। अब मैंने यहाँ पर तीन चम्मच ताज़ा दही लिया है। दही खट्टा नहीं लीजिएगा। अब हम पहले दही को अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। ऐसा करने से दही कभी भी फटता नहीं है। आप चाहे कोई भी सब्जी में डालें, यदि ये ट्रिक से दही डालते हैं तो वो कभी नहीं फटेगा। ये देखिए दही अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे और पहले इसे मीडियम पर रखिए। इसे कंटिन्यू चलाते रहिए और दही को भी हमें लगभग दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है, क्योंकि हम Mix Veg Bhuna बना रहे हैं तो हर स्टेप में हमें सारे मसालों को अच्छे से भून कर लेना है। और ये देखिए दही कितने अच्छे से भून गया है। फ्रेंड्स, आप ये सब्जी बनाकर देखिएगा, बहुत टेस्टी बनती है। अब हम इसमें लगभग एक से डेढ़ कप गर्म पानी डाल देंगे। हम ग्रेवी वाली सब्जी नहीं बना रहे हैं, सब्जियों पर मसाला अच्छे से लिपटा हुआ रहे उस तरह की सब्जी बनाकर तैयार कर रहे हैं। आप गर्म पानी का ही इस्तेमाल कीजिएगा। गर्म पानी डालने से कुकिंग प्रोसेसिंग रुकता नहीं है, वो चलता रहता है। ये मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तीन चार चम्मच इसमें पानी और डाल देती हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। गर्म पानी डालने से तुरंत ही उबाल आना शुरू हो जाता है। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो पर कर देंगे और इसे दो तीन मिनट पकने देंगे। हमने इसे लगभग दो तीन मिनट पकाया। आप देख सकते हैं कि तरी कितनी बढ़िया से ऊपर आ गई है। तो अब हम इसमें ये फ्राई की हुई सारी सब्जियां डाल देंगे। इसके साथ ही हम इसमें कुछ और सब्जियां डालेंगे। जैसे मैंने यहाँ एक छोटे से प्याज को इस तरह चौकोर पीसेस में काट कर लिया है। इसी के साथ एक छोटी शिमला मिर्च को भी चौकोर पीसेस में काट कर लिया है। एक चम्मच कसूरी मेथी ली है। कसूरी मेथी को इस तरह से हाथों से क्रश करके डाल दीजिएगा। साथ ही मैंने तीन हरी मिर्च ली है। हरी मिर्च को बीच में से मैंने चीरा लगाकर डाला है ताकि इसका फ्लेवर सब्जी में आ जाए और जिसको हरी मिर्च हटानी हो वो आराम से हटा सकता है।
अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम लो फ्लेम पर ढककर इसे 10 से 12 मिनट के लिए पकाएंगे। 10-12 मिनट में सारी सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगी, क्योंकि सब्जियों को पहले ही हमने भून लिया था। सब्जी को ढककर पकाते हुए पूरे 12 मिनट हो गए हैं और बीच में मैंने इसे एक से दो बार चला दिया था। सब्जी हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है। बारीक कटा हरा धनिया डालिए और इसे मिक्स कीजिए। गर्मा गर्म सर्व कीजिए चपाती, चावल, पराठा किसी के भी साथ। इस सुपर टेस्टी मिक्स वेज की रेसिपी को आप भी अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।